हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है, अभी english grammar की सीरीज में हम बात कर रहे थे Noun की, ठीक है। और अभी तक हम लोगों ने Noun में दो पार्ट ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। तो उसमें हमने क्या-क्या डिस्कस किया था, तो पार्ट वन में हमने कुछ बेसिक कंसेप्ट Noun के जो भी होते हैं Noun के बारे में सारी चीजें डिटेल में डिस्कस की थी, ठीक है। और पार्ट टू जो हुई थी उसमें हमने कुछ rules की बात की थी। आप कंसेप्ट बोल लो, कंसेप्ट या rules जिस फॉर्मेट में आप इसको समझ लो उसकी बात की थी, ठीक है। आप कंसेप्ट बोलो या rules, तो कुछ rules हमने डिस्कस कर लिए थे ऑलरेडी और कुछ rules जो बच गई थी उसको हम लोग आज इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली मैं कोशिश करूंगा कि इस क्लास में जो भी rules या कंसेप्ट बचे हैं उनको मैं अच्छे से डिस्कस करके आज एंड कर दूं, ताकि नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस कर पाएंगे, ठीक। तो चलिए जानते हैं कि कौन से rules अभी भी बचे हैं या कंसेप्ट बोल लो। तो रूल सेवन और कॉन्सेप्ट सेवन क्या कह रहा है कि compound noun is not use in plural if a noun does the work of an adjective, ठीक है। तो Compound Noun प्लूरल फॉर्म में यूज नहीं होते हैं जब Noun क्या किसका काम करता है, तो एडजेक्टिव का काम करता है। आप सोचो Compound Noun क्या है, तो ऐसा Noun जिसमें एक न्यूमेरिकल फॉर्म होता है, एक Noun होता है, नंबर होता है, हाइफन होता है बीच में, फिर Noun होता है। जैसे कि टेन, फिर बीच में हाइफन रुपी, दस रुपए, टेन किलोमीटर, ठीक है। तो ये सब क्या है, आप बोल सकते हो इसको Compound Noun है, ठीक है। चलिए कौन कौन से एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे टेन डे टूर, दस दिन का टूर, ये एडजेक्टिव की तरह यूज हो रहा है। कितने दिन का, कैसा था टूर, कितने समय का था, आपने कहा दस दिन का टूर था, ठीक है। टेन माइल रेस, कैसा रेस, तो दस मील की रेस। कैसा बच्चा, तो दस साल का बच्चा, ठीक है। He is ten years old, ठीक है। देख लो यहाँ पे हाइफनेटेड नहीं है, हाइफन नहीं है, ये Compound Noun नहीं है, तो ये क्या है, एकदम करेक्ट है। ये भी सेंटेंस क्या है, करेक्ट है। ए फाइव रुपी नोट, एक पांच रुपए का नोट, ठीक है, पांच रुपए का एक नोट हो सकता है, ठीक है। फाइव फुट लॉन्ग रूम, पांच फुट लंबा क्या है, कमरा है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी कि ये कंसेप्ट क्या कह रहा है कि जो भी Compound Noun होते हैं, Compound Noun कैसे बनते हैं, तो नंबर होगा, बीच में क्या होगा, हाइफन, याद रखना कि हाइफन जरूर होगा, और फिर क्या होगा, Noun होगा, नंबर हाइफन Noun, ठीक है, नंबर हाइफन Noun मिलके क्या बनाएंगे, Compound Noun, ठीक है, याद रखना ये दोनों मिलके बनाएंगे Compound Noun। हाइफन क्या होता है, ये होता है। नंबर 10, यहाँ पे रुपी लिख लो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कंसेप्ट क्या रहा है कि Noun expressing numbers are use in singular with numerical adjective. ऐसे Noun जो नंबर को एक डिनोट करते हैं, ठीक है, एक संख्या बताते हैं, उनको हम लोग न्यूमेरिकल एडजेक्टिव के साथ यूज करते हैं और हमेशा क्या होगा, सिंगुलर होगा। जैसे 200, 200, 2000, 2000, 5 डजन, 5 डजन, 2 स्कोर, दोहरा स्कोर, 2 मिलियन, 2 मिलियन, 3 लाख, 3 लाख, ये सब क्या है, एक नंबर बता रहा है कि 200, 2000, 5 डजन, एक नंबर बता रहा है, तो ये सिंगुलर फॉर्म में ही यूज होते हैं, ठीक है। आइए एग्जांपल से क्लियर होगा। जैसे कि I gave him 200 rupees, ठीक है, तो यहाँ पे ओमिट क्या करना है आपको, एस, ठीक है। अभी बताया कि क्या होगा, ये सिंगुलर होगा, क्या होगा, 200, ठीक है, 200। I gave him 5 dozen pencils, ठीक है, तो डजन में एस नहीं लगेगा क्योंकि नंबर पहले ही डिनोट किया है 5 डजन, ठीक है, तो डजन्स लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। There are hundreds of partially built houses, ये यहाँ पे सही है, ठीक है, इसके आगे कोई नंबर नहीं लगा है तो सैकड़ों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा use of apostrophe with S, ठीक है, तो कहाँ कहाँ हम एपोस्ट्रोफी विथ एस का यूज करते हैं, तो इसका भी कुछ रेस्ट्रिक्शन है कि आप जो नॉन लिविंग थिंग्स है, ठीक है, नॉन लिविंग के साथ इसका यूज नहीं होता। किसके साथ यूज होगा, तो लिविंग के साथ होगा, ठीक है, लिविंग के साथ होगा, टाइम के साथ होगा, आप बोल लो मेजरमेंट्स जो होते हैं, जो डिस्टेंस होते हैं उनके साथ होगा, ठीक है, देख लो कौन कौन के साथ होता है, ठीक है। तो use of apostrophe with S is not correct in the case of non-living thing. It is restricted only to living things, time, weight, distance, amount और personified nouns. इन सब के साथ ही इनका उपयोग क्या है, सही है, बाद बाकी के साथ आप नहीं कर सकते। अगर आपको नॉन लिविंग के साथ यूज करना होगा तो मैं बताऊंगा कि कैसे यूज करते हैं नॉन लिविंग के साथ भी, ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो घबराने वाली बात नहीं है।
ठीक है, जैसे कि द टेबल्स वुड, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। अभी बताया नॉन लिविंग होता है टेबल चेयर, ठीक है, ये सब नॉन लिविंग है, तो इनके साथ एपोस्ट्रोफी विथ एस का यूज नहीं होगा। बॉयज है ये सही है, टाइम स्मार्ट समय के साथ हो सकता है, डिस्टेंस के साथ हो सकता है, तो ये सब क्या है, करेक्ट। चलिए आगे बात करते हैं। तो मैंने आपको अभी बताया कि कैसे हम जो नॉन लिविंग है, ठीक है, उनका यूज कैसे करेंगे, नॉन लिविंग को कैसे करेंगे। Non living treated is treated as a person, जब नॉन लिविंग पर्सन के रूप में ट्रीट किया जाए तब हम एपोस्ट्रोफी का यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि सन्स फ्यूरी, ठीक है, तो किसकी तरह तेज है, मतलब गुस्सा किसकी तरह है, तो सूरज की तरह। यहाँ पे सूरज क्या है, इंसान को दर्शा रहा है, ठीक है, किसी पर्सन को दर्शा रहा है। जैसे कि और देख लो, नेचर्स विस्पर, ठीक है, तो यहाँ पे भी हम किसका यूज कर रहे हैं, एपोस्ट्रोफी का यूज कर रहे हैं। और भी है, जैसे कि अगर आपने देखा होगा कि हम बहुत जगह शॉर्ट फॉर्म में भी यूज करते हैं Pronoun को, जब शॉर्ट करते हैं तो वहां पे भी हम लोग यूज करते हैं, जैसे कि I am, ठीक है, यहाँ पे भी हम एपोस्ट्रोफी का यूज करते हैं, वी आर, ठीक है, ये सब होता है वी आर या we were के लिए हम लोग करते हैं ना, वी आर या we were के लिए हम लोग इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, तो ये सब भी क्या है, करेक्ट है। और बहुत सारे आपको ऐसे क्या देखने को मिल जाएंगे, कुछ इडियम्स होते हैं या फ्रेज होते हैं, उनके साथ भी एज it is होता है। जैसे कि कुछ फ्रेजेस हैं, फ्रेजेस और एंड इडियम्स, ठीक है, उनके साथ भी एपोस्ट्रोफी होता है, तो उसको एज it is आप याद कर लेना, ठीक है। जैसे एट, विट्स एंड, ठीक है, और क्या होता है, एक और देख लो, एट ड्यूटीज कॉल, ठीक है, इन सब के साथ भी एपोस्ट्रोफी का यूज होता है, याद रखना। चलिए आगे बात कर लेते हैं, ठीक है, आगे बात करते हैं। आगे कह रहा है कि जब दो Noun पॉजेसिव केस डिनोट करेंगे प्लूरल फॉर्म होंगे, ठीक है, when apostrophe s is used with one noun it express singular form, ठीक है। कहना क्या चाह रहा है कि जब आप एपोस्ट्रोफी का यूज कॉमन करोगे, ठीक है, दो Noun होगा उनसे किसी एक Noun पे एपोस्ट्रोफी का यूज करोगे तो वो सिंगुलर एक पर्सन के बारे में बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि शीला और रोहित दोनों के फादर क्या है, एक है, फादर एक है, क्योंकि एक एपोस्ट्रोफी यूज हो रहा है, ठीक है। शीला एंड रोहित फादर, अगर आप शीला के साथ भी एपोस्ट्रोफी लगा देते हो, रोहित के साथ भी, तो अब क्या है कि दोनों के जो फादर है वो अलग अलग है, दोनों के फादर अलग अलग है, ठीक है। ये दोनों भाई बहन थे, ये दोनों हो सकता है भाई बहन नहीं होंगे, ठीक है। तो इन दोनों के फादर क्या होंगे, अलग अलग होंगे। I guess आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि विथ Compound Noun, ठीक है, apostrophe with S should be added only with the last word, ठीक है। जैसे Compound Noun अभी भी बताया था, ठीक है, और बहुत सारे भी होते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा फादर इन लॉ, ये सब मैंने आपको पढ़ाया था। तो एपोस्ट्रोफी कहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, ठीक है, फादर के साथ नहीं लगेगा, ठीक है। जैसे मदर इन लॉज, ठीक है, तो यहाँ पे लगेगा, ब्रदर इन लॉज जो भी होगा, तो वो कहाँ पे लगता है, तो लास्ट में लगेगा, ठीक है, फादर के साथ नहीं लगेगा, ये मदर के साथ, लॉ वाले के साथ लगेगा, फादर मदर के साथ नहीं लगेगा, ठीक है। देख लो, mother in laws behaviour, maid servants absence, कुछ Pronoun होते हैं, ठीक है, जिसमें ओमिट करते हैं हम एपोस्ट्रोफी को और एस लगा देते हैं, ठीक है। बहुत सारे मैंने आपको पहले भी बताया था, और भी देख लो एग्जाम्पल्स की कौन-कौन से होते हैं। जैसे कि हम लिख देते हैं इट्स योर्स, हम लिखते हैं ना, तो क्या करते हैं एपोस्ट्रोफी हटा देते हैं, लेकिन यहाँ पे एस बरकरार ही रहता है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे वर्ड एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पे हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक है। जैसे देख लो तो क्या है, yours truly, hers, its colour, ठीक है, इट्स लिख सकते हो, it is के लिए यूज होता है, आप ऐसे भी लिख सकते हो और वैसे भी जैसे आप लिखते हो, ठीक है, दोनों लिख सकते हो, ऐसे भी और ऐसे भी, दोनों सही है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि possessive case is indicated by apostrophe without S after plural Noun और वर्ड्स एंडिंग विथ एस। क्या कह रहा है कि बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं जिनका साउंड क्या हो, एंड साउंड जो हो एस से हो, या जो भी हो एंड हो रहा होगा एस से, तो उसके साथ हम सिर्फ क्या यूज करते हैं, सिर्फ एपोस्ट्रोफी का यूज करते हैं, ठीक है। दो बार हम एस नहीं लिखेंगे। जैसे कि देख लो, जैसे जॉन कीट्स पोएम, ठीक है, पहले से एस है तो इसमें हम दोबारा एस और ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। जैसे girls hostel, Dickens novel, Jesus sake, Kalidas works, ठीक है। देख पा रहे हो कि अगर यहाँ पे एक और एस हम लोग यूज करते हैं तो क्या गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये girls hostel, Dickens novels, Jesus sake, Kalidas work, तो इन सब के साथ एक्स्ट्रा एस नहीं यूज करते, तो सिर्फ किसका यूज करते हैं, तो एपोस्ट्रोफी, ठीक। चलिए आगे बात कर लेते हैं। क्या कह रहा है कि जो इल्स है जब कंबाइन होता है इनडिफिनिट Pronoun के साथ, कौन कौन से इनडिफिनिट Pronoun, तो जैसे कि समबडी, एनीबडी, नोबडी, इन सब के साथ जब कंबाइन होता है तो पोजेसिव केस में हम ऐसे लिखते हैं, समबडी इल्स के साथ एस लगाते हैं, समबडी के साथ नहीं लगाते। आपको याद होगा अभी मैंने बताया था कि जैसे हम लोग Compound Noun लिखते हैं तो फादर, फादर इन लॉ में फादर्स के साथ नहीं लगाते हैं, लॉ के साथ लगाते हैं। तो ऐसे ही समबडी एल्स में समबडी के साथ नहीं लगेगा, एल्स के साथ लगेगा, ठीक है। देख लो आप, और भी केस दिखाता हूँ। ये सब हो गए। जैसे कि करेक्ट एक्सप्रेशन क्या है, हुज एल्स, ठीक है। हुज एल्स का हम यूज करेंगे इन प्लेस ऑफ जो रॉन्ग एक्सप्रेशन क्या है, who else, ठीक है। हु के साथ एल्स का नहीं, उसको हु को क्या बनाएँगे, हुज बनाएँगे, ठीक है, पॉजिटिव केस में। या फिर आप लिख सकते हो who else, ठीक है, दोनों में से आप कोई भी लिख सकते हो, या तो आप लिख लो हुज एल्स या फिर who else लिख लो, ठीक है, तभी आपका सेंटेंस क्या होगा, करेक्ट होगा, अन्यथा इनकरेक्ट हो जाएगा। जैसे कि देख लो, this is not my book, this is somebody else, तो ये क्या हो जाएगा, करेक्ट, इनकरेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसके साथ ना लग के कहाँ पे लगेगा, यहाँ पे लगेगा, ठीक। Who else is coming, ये सही है, बिल्कुल सही है। Who else book is this, अभी बताया कि हु ऐसे एल्स नहीं लगाता, उसको या तो who else लिख लो या फिर who else लिख लो, ठीक है। तो इसको हम क्या बना देंगे, हुज एल्स, ठीक है, तब ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं। आगे याद रखना कि who should be converted into possessive, whose, so whose else is correct. ये मैंने आपको बता दिया, अभी बताया कि हु का जब पॉजेसिव केस कन्वर्ट करेंगे तो हुज होता है, तो हुज एल्स ही हमेशा करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं।
क्या कह रहा है कि Noun after preposition is repeated in singular form, ठीक है। तो कहीं पे भी preposition हो जैसे ऑफ, ठीक है, फॉर, तो उनके पहले जो Noun होगा बाद में जो Noun होगा वो हमेशा क्या होंगे, सिंगुलर फॉर्म में होंगे। जैसे कि आप देख लो day after day, inch by inch, ठीक है, देख पा रहे होंगे ये भी सिंगुलर, ये भी सिंगुलर, और बीच में क्या है, ये Pronoun है, preposition है, सॉरी ये क्या है, preposition है, ठीक है। देख लो कुछ examples, word for word, hour after hour, door to door, ठीक है। इनका यूज फ्रैक्शंस में भी होता है, ठीक है। Noun का कैसे होता है ये देखो, one and half years are wasted, ठीक है, आप ऐसे लिख सकते हो एक और आधा साल, ठीक है, वो मेरा क्या होगा, वेस्ट हो गया। One and half hours are wasted, ये भी सही है, और year and a half is wasted, an hour and a half is wasted, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, कुछ प्लूरल फॉर्म है कुछ सर्टेन Noun के, ठीक है, जिनको आप लोग एज it is याद कर लो क्योंकि उनके प्लूरल फॉर्म थोड़े अजीब है, ठीक है। आप उसमें एस एस लगा के नहीं बनाते, वो पूरा का पूरा चेंज हो जाता है, ठीक है। जैसे मीडियम का क्या हो जाता है प्लूरल फॉर्म, मीडिया हो जाता है, फोरम का फोरम्स या फोरा हो जाता है, स्टेडियम का स्टेडिया हो जाता है, क्राइटेरियन का क्राइटेरिया हो जाता है, फिनोमेनन का फिनोमेना हो जाता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल चेंज होते हैं, तो इन सबको आप याद कर लेना, ठीक है। मदर इन लॉ का मदर्स इन लॉ होता है, मैन सर्वेंट का मेन सर्वेंट्स। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो आज के क्लास में हमने सारे rules डिस्कस कर लिए, जो भी कंसेप्ट थे, जो भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बोल लो, rules बोल लो, उन सबको डिस्कस कर लिया। तो नेक्स्ट क्लास में हम क्या डिस्कस करेंगे, तो क्वेश्चन आंसर करेंगे Noun का और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करेंगे। तो मिनिमम हम लोग मान के चल रहे हैं कि सौ क्वेश्चन तो जरूर ही करेंगे, सौ क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो दो तीन पार्ट में आएंगे, दो से तीन पार्ट्स में हम लोग इसको करेंगे, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो भी Noun के हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो भी Noun के आए हुए हैं वह सब करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें जिन्हें english grammar पढ़ना है एकदम बेसिक से, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।